कभी सोचा है कि आपका लैपटॉप और थोड़ी सी अकल आपको लखपति बना सकता है? हाँ, बिल्कुल सही सुना। आज मैं आपको लेकर चलूंगा एक ऐसे ही सफर पर जहां पर आप अपने chat gpt knowledge को एक पैसा बनाने की मशीन में बदल सकते हैं। सुनने में थोड़ा फिल्मी लग रहा है, राइट? लेकिन ये सच है। मैं आज आपको 5 ऐसे chat gpt के प्रॉम्प्ट के बारे में बताने वाला हूं जो आपको कमा के दे ही देंगे। जिसमें फिफ्थ प्रॉम्प्ट तो सबसे नायाब और कामयाब दोनों हैं। ये वो सीक्रेट वेपन है जो आपको मिलीनियर बना सकता है, और वो भी बिना किसी झंझट के। मुझ पर विश्वास नहीं होता तो वो तो मैं करा ही दूंगा इस वीडियो में, बस आपको देखते रहना है। फर्स्ट, इमेजिन करो आप अपने घर बैठे बैठे चाय या कॉफी पी रहे हैं और साथ ही एक परफेक्ट ब्लॉग लिख रहे हैं chat gpt के प्रॉम्प्ट की हेल्प से। या फिर सेकंड, आप कुछ मस्त फेसलेस शॉर्ट्स बना रहे हैं, वो भी हिंदी में, वजह अगेन chat gpt का ही प्रॉम्प्ट। थर्ड, INSTAGRAM पर आपके फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं क्योंकि आपने INSTAGRAM के पोस्ट बनाने में महारत हासिल कर ली है chat gpt के प्रॉम्प्ट की मदद से। फोर्थ, आप अपने खुद की ई बुक Amazon Kindle पर लॉन्च कर रहे हैं और ये भी chat gpt के प्रॉम्प्ट की मेहरबानी से। कैसा रहेगा दोस्त? और फिफ्थ वाले की तो बात ही निराली है, उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। आखिरकार कहते हैं ना कि सब्र का फल मीठा होता है, यहां तो मैं डायबिटीज ही करा दूंगा। तो अगर आप एक ऑनलाइन हसलर हैं और एआई की इस उभरती दुनिया में अपनी राह बनाना चाहते हो तो वीडियो को मिस करना बिल्कुल आपके लिए लॉस का सौदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो the very first chat GPT prompt जो कि आपको पैसा बना के देगा ही देगा, that is blog outline. जैसे कि हम सब जानते हैं ना कि ब्लॉग था, है और लाइफ टाइम रहेगा। अगर आपको लगता है कि आज के डेट में शॉर्ट वीडियोस आ गए हैं, हर कोई यूट्यूब में जा रहा है, लॉन्ग वीडियोस देख के ही अपने ट्यूटोरियल या हर चीज वहीं से पढ़ ले रहा है या देख ले रहा है, उसको ब्लॉग की जरूरत नहीं है और आने वाले टाइम पे ब्लॉग जो है वो खत्म हो जाएगा। ये ध्यान रखना, ब्लॉग कभी नहीं खत्म होने वाला, और अगर होगा भी तो आज से 20-30 साल बाद, तब तक तो आपको ब्लॉग की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तब मार्केट में नई टेक्नोलॉजी को आप एक्सेप्ट कर लोगे, लेकिन तब तक आप बहुत अच्छा खासा अर्न कर लोगे। तो इसीलिए ब्लॉग एक ऐसा तरीका आज भी है और आने वाले, मैंने कहा ना, कम से कम 10-20 साल और रहेगा इसमें आप अच्छा खासा अर्निंग कर लोगे। तो आज फर्स्ट chat gpt prompt जो कि आपको हेल्प करेगा वो है ब्लॉग की आउटलाइन लिखने में। अब ये आउटलाइन क्या बला है, देखो क्या होता है जब हम ब्लॉग लिखने बैठते हैं तो हमें टॉपिक तो पता होता है, लेकिन लिखना कितना है, किस फ्लो में है और किस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है, ये हमें नहीं पता होता है, जिस वजह से हमारा जो ब्लॉग है वो अनरीडेबल हो जाता है और गूगल को लगता है किसी अनप्रोफेशनल ने लिखा है। तो अनप्रोफेशनल अगर लिखेगा तो गूगल उसे रैंक नहीं कराता है, क्योंकि वहां पर एक ट्रस्ट इशू आता है गूगल का। तो इसलिए गूगल उन्हीं पर्टिकुलर ब्लॉग को रैंक कराता है जो कि वेल स्ट्रक्चर्ड होता है, और इस स्ट्रक्चर को आउटलाइन कहा जाता है। और आज मैं आपको एक इतना बढ़िया प्रॉम्प्ट देने वाला हूं जो कि आपकी लाइफ को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा। तो चलिए मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे दिखाता हूं प्रैक्टिकली। तो गाइस यहां पर मैंने एक प्रॉम्प्ट बनाया है जो कि मैंने बहुत ही ध्यान से सोच समझ के गूगल पे रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है, जो कि आपको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे देने वाला हूं। आप जाओ टेलीग्राम पे और इस प्रॉम्प्ट को वहां से एज it is copy कर लो, आपको मिल जाएगा। The prompt that will give me an outline जो कि रैंक करेगा गूगल पे वो है I want to write a blog post on topic. Topic आपका होगा, इसलिए मैंने ब्रैकेट में रखा है। तो think you are my content writer and you have a 5 years of experience. क्यों 5 इयर्स का एक्सपीरियंस? क्योंकि 5 इयर्स तक जो कंटेंट राइटिंग लिखता है वो किस लेवल का लिखता है, मैंने chat gpt को वो बताया है कि भैया ये सोच कि तू 5 साल से कंटेंट राइटिंग करता है, ताकि उसकी एक्सपर्टी वैसे बने। इसे पता होना चाहिए क्या प्लेजरिज्म होता है, क्या कीवर्ड्स होते हैं, किस टाइप का लिखना होता है। तो मैंने एक एक्सपीरियंस देके इसको उस लेवल का सेट कर दिया है। Now you know how to write a blog outline. बता रहा हूं क्योंकि 5 साल से लिख रहे हो तब आपको पता है कि आउटलाइन कैसे लिखा जाता है मेरे इस टॉपिक पे। My words target is 3000। अब मैंने बता दिया कि 3000 वर्ड में मैं लिखने वाला हूं and you need to go deep in forming outlines for my blog. 3000 word मतलब बहुत लेंदी लिखने वाला हूं, तो डीप में जाके आपका आउटलाइन लिखना है कि मेरा वर्ड काउंट 3000 वर्ड का मेट होना चाहिए। एक लंबा और वास्ट आउटलाइन देना है आपको। अब मैं chat gpt को बता रहा हूं कि मेरा टारगेट ऑडियंस कौन है। My readers are Indian English speaking audience, क्योंकि मैं इंडियन ऑडियंस को टारगेट करने वाला हूं। So keep that in mind, write in Indian verbiages. वरना क्या होता है, कभी कभार अमेरिकन या ब्रिटिश वर्बियाजेस यूज किया जाता है जो कि इंडियंस के लिए उतना रीडेबल नहीं होता है। तो मैं इसको साफ इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं कि आपको इंडियन वर्बियाजेस का इस्तेमाल यहां पर करना है। The flow of the content must be in a chronological order. ऐसा नहीं है कि पहले ये लिख दिया, फिर ये लिख दिया, फिर उसके बाद ये लिख दिया जिसका मीनिंग नहीं आ रहा, फिर उसके बाद एक और लिख दिया, उस पैराग्राफ को सेकंड में होना चाहिए था, सेकंड को थर्ड में। नहीं नहीं, पूरा क्रोनोलॉजिकल सीरीज को फॉलो करेगा ये। यहाँ पर साफ लिख दिया, जहां पर broad headlines to specific headlines का ध्यान रखना है। मतलब ब्रॉड हेडलाइन से शुरू करें और धीरे धीरे नीचे आते आते स्पेसिफिक हेडलाइंस में आ जाए। Heading tags must be properly maintained. Heading tags मतलब H1 H2 properly मुझे दे ताकि मुझे समझ आए कि कौन से टैग पे मुझे कितना और कैसे लिखना है। Then do not copy anything, ये सबसे इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। Do not copy anything from your previous writing. मतलब आज तक आपने 5 साल में जितना भी लिखा है उसमें किसी से भी कॉपी मत करना। अब ये क्या करेगा कि अपने आज तक इस टॉपिक पे किसी को भी अगर इसने chat gpt ने दिया होगा कोई भी कंटेंट, तो उसको वहां से फॉलो नहीं करेगा। And make it unique and plagiarism free, क्योंकि जब कॉपी नहीं करेगा अपना प्रीवियस कोई भी राइटिंग का इसने कंटेंट दिया होगा तो प्लेजरिज्म होना बनता नहीं है। तो इसलिए इस प्रॉम्प्ट को मैंने यहां पर मेंशन किया है। Now this is going to be yours. ये ऐसा प्रॉम्प्ट है गाइस जो आपको लाइफ टाइम ब्लॉग बनाने में इतना हेल्प करेगा, जो ब्लॉग नहीं सिर्फ रैंक करेगा बल्कि ऑलमोस्ट आपको अर्न करके देता रहेगा for a long period of time. तो फॉर एग्जाम्पल मेरा जो आज का टॉपिक है वो है how to train a cat, कि कैट को कैसे ट्रेन किया जाता है। तो let's do one thing, इसको मैं इन्वर्टेड कॉमास में कर देता हूं सेम इसी चीज को अगेन मैं यहां पर लिख दूंगा। एंड now आपको सिर्फ टॉपिक की जगह पे वो चेंज करना था जो कि मैंने आपको बताया, क्योंकि आपको अपना टॉपिक पता होगा। Now click on enter. The moment I click on enter, अब मुझे बैठ जाना है। अब ये प्रॉम्प्ट आपको 3000 वर्ड्स का unique plagiarism free with proper heading के साथ आपको आउटलाइन देना शुरू कर देगा, like this. Now it started with title. Title के साथ स्टार्ट किया है, how to train your cat, a comprehensive guide for Indian pet lovers. Indian कहां से आया? क्योंकि मैंने कहा था कि ये इंडियंस को टारगेट करके मैंने इस ब्लॉग को लिखना है। अब देखो आप बता रहा है कि आप पहले ब्रीफ दो कि the love Indians have for pets, specially cat. Cats को कितना पसंद करते हैं, यहाँ से इंट्रोडक्शन दो, इंपॉर्टेंस दो, क्विक ओवरव्यू दो ऑफ the article, क्या क्या कवर करेगा। Then H1 में understanding your feline friend, then H2 में ये आएगा, H2 के अंदर इतना लिखो, फिर से H2 में आएगा इतना लिखो, एंड then H1 फिर से आ जाएगा प्रिपेयरिंग फॉर the training, जिसके अंदर H2 है, H2 के अंदर ये सब है, एग्जाम्पल तक दे रखा है, सबर का फल मीठा है, which means the fruit of patience is sweet. Then देखो बेसिक कैट ट्रेनिंग टेक्निक्स वगैरह वगैरह। तो गाइस ये है वो कहानी जो कि इसने आउटलाइन दे दिया है। अब मेरे पास एक स्ट्रक्चर रेडी है और मैं इसको खुद लिखने वाला हूं। क्यों? क्योंकि मैं इस टॉपिक का एक्सपर्ट हूं और मैं लिखूंगा तो खुद ही, मैं chat gpt से लिखवाऊंगा नहीं, मैं खुद लिखूंगा, क्योंकि उससे मुझे सेटिस्फैक्शन आएगा और मैं एक ह्यूमन टच दे पाऊंगा अपने कंटेंट को, अपने रीडर्स को एक वजह दे पाऊंगा कि वो मुझे सब्सक्राइब करे, फॉलो करे मेरे आने वाले कंटेंट को, और वो मुझे एक इन्फ्लुएंसर माने इस पर्टिकुलर जॉनर में। तो ये है कहानी आज के ब्लॉग आउटलाइन की, जो कि chat gpt से आपको बनवाना है इस प्रॉम्प्ट के साथ। और ये प्रॉम्प्ट आपको लाइफ टाइम आपके हर टॉपिक के लिए इतना वास्ट और स्ट्रक्चर्ड कंटेंट का आउटलाइन दे पाएगा कि बस आप आउटलाइन यहां से लिखवाओ और उन आउटलाइंस पे अपना कंटेंट लिखो। गूगल क्या, गूगल का बाप भी आपको रैंकिंग देगा, इतना तो मैं गारंटी के साथ आपको कह सकता हूं। सो अगर आपको ब्लॉग को बहुत अच्छे लेवल पे ले जाना है और उसमें ट्रैफिक चाहिए काफी ज्यादा, तो मैं आज आपको एक ऐसे प्लगइन के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि आपको सर्च इंजन पे डिपेंड हुए बिना आपको ट्रैफिक जनरेट करने में हेल्प करेगा, and that is known as NOTIX. NOTIX एक पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जो कि आपके सब्सक्राइबर को नोटिफाई करता है जब भी आप कोई नया ब्लॉग लिखते हो या फिर आपको कोई ऐसी चीज उनको एज एन अपडेट देना होता है। ये सीधा उनके ब्राउजर पे या उनके मोबाइल ऐप पे एक नोटिफिकेशन सेंड कर देता है, जिसको क्लिक करके ही आपका यूजर आपके वेबसाइट पे और ऐप पे आ जाता है, जिससे आपका ट्रैफिक इंस्टेंट बढ़ जाता है। नोटिक्स एक पुश नोटिफिकेशन सर्विस है, लेकिन ये बाकियों से बेटर है। बाकियों से बेटर इसलिए है क्योंकि इसके अंदर आपको ऐसी सर्विसेज मिलती है, ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो आपने बाकियों में नहीं देखा होगा, जिसमें है इन ऐप नोटिफिकेशन, कि ऐप में तक उनके नोटिफिकेशन जाता है, ना कि सिर्फ ब्राउजर में। Then इसके बाद ऑन साइट नोटिफिकेशन, कि साइट के अंदर जब वो रहेगा तब भी वो आपके नोटिफिकेशन को रिसीव कर सकता है। 30% इसमें बेटर डिलीवरी रेट है आपके लिए, जो कि बाकी नोटिफिकेशन सर्विसेज से काफी ज्यादा है। और ऑडियंस सेगमेंटेशन तो एक लाजवाब इनका एक ऑप्शन है, जिसके अंदर आप अपने ऑडियंस को सेगमेंट कर सकते हो कि कौन से ऑडियंस को किस टाइप का नोटिफिकेशन जाए, ना कि एक ही नोटिफिकेशन सारे ऑडियंस को चला जाए, जिसमें कुछ ऑडियंस ने आपको किसी और चीज के लिए सब्सक्राइब किया था और किसी ने किसी और चीज के लिए। सबको सेम नोटिफिकेशन सेम पोस्ट भेजना सही नहीं रहेगा, इसलिए ऑडियंस को सेगमेंटाइज कर सकते हो।
आप अपने पुश नोटिफिकेशन को मोनेटाइज तक कर सकते हो। जैसे गूगल एडसेंस से हम अर्न करते हैं, वैसे आपके नोटिफिकेशन से भी आप अर्न कर सकते हो। आप इसमें नोटिफिकेशन यूजर के टाइम जोन के अकॉर्डिंग भेज सकते हो। फॉर एग्जांपल, आपके पूरे वर्ल्ड से यूजर आपके साइट में आते हैं, लेकिन इस टाइम पे यहाँ पर रात हो रही है तो वहां पर दिन हो रहा है, वहां पर रात हो रही है तो यहाँ पर दिन हो रहा है। तो अगर जहां पर दिन हो रहा है आप वहां पर उस टाइम पे नोटिफिकेशन भेजेंगे तो ज्यादा आपके लिए प्रॉफिटेबल होगा। बस एग्जैक्टली यहाँ पर टाइम जोन के अकॉर्डिंग आपको सेट करना है कि किस टाइम पे किस ऑडियंस को नोटिफिकेशन जाएगा, उस टाइम पे उस टाइम जोन के अकॉर्डिंग आपका नोटिफिकेशन जो है चला जाएगा। रियल टाइम पे आप स्टैटिस्टिक्स चेक कर सकते हो, जिससे ये पता लगा सकते हो कि आपके नोटिफिकेशन सेट करने से कितना ट्रैफिक आपके साइट में जनरेट होता है। और ऐसे ही बहुत सारे और फीचर्स हैं जो कि आप इनके साइट में आके आराम से चेक कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फ्री में अकाउंट बनाइए, क्योंकि इसमें 30,000 सब्सक्राइबर्स तक आप फ्री में बिल्कुल इनके सर्विसेज को यूज कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप चाहें तो आप मोनेटाइज करके अनलिमिटेड इनका प्लान भी यूज कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने मेंशन कर दिया है, बिल्कुल इसको अभी इंस्टॉल करें वर्डप्रेस के सिंपल प्लगइन से और आप अपने साइट का ट्रैफिक बढ़ता हुआ देखेंगे। अब चलते हैं वापस अपने टॉपिक पे। So guys, the next prompt which I am talking about बहुत जबरदस्त है और मार्केट में छाया हुआ है इस टाइम पे, क्योंकि एआई ने ऑलमोस्ट हर जगह कब्जा कर रखा है ना, तो इसीलिए the next जो प्रॉम्प्ट है वो शायद आप बहुत ही आसानी से कर पाओ। सिर्फ एक और टूल की जरूरत पड़ेगी अपार्ट फ्रॉम chat gpt और आपका काम हो गया। And that is I am talking about faceless video shorts. Yes, आज की डेट में आपने देखा होगा कि आप जब भी कोई भी शॉर्ट्स देखते हो या रील्स देखते हो या कोई यूट्यूब वीडियो देखते हो, मैंने ऑलरेडी बना रखा है कि किस टाइप के वीडियोस है मार्केट में जो कि एआई वॉइसेस पे चल रहे हैं। आपको सिर्फ chat gpt में एक प्रॉम्प्ट दूंगा, उस प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल करना, आपको इतना बेहतरीन सा स्क्रिप्ट निकाल के देगा ना। स्क्रिप्ट को खाली जाके आप उन एआई वॉइस में डाल दो, वो बिल्कुल ह्यूमन वॉइस निकाल के देगा। मतलब नहीं पकड़ पाएगा कोई कि वो इंसान बात कर रहा है या फिर कोई एआई वॉइस बात कर रहा है। वो बिल्कुल एआई वॉइसेस की तरह होंगे और उन वॉइसेस पे खाली आपको इमेजेस देने हैं जो कि स्टॉक वीडियोज या स्टॉक फोटोज भी हो सकते हैं। मतलब कह रहा हूं ना कि आपको फ्री में भी मिल जाएंगे, अगर खर्चा करोगे तो और बेटर क्वालिटी का आपको मिल सकता है। बस दोनों का मिक्सन करो एंड आपका शॉर्ट तैयार। और आज की रेट में आपको पता है शॉर्ट्स में मिलियंस में व्यूज आ रहे हैं और शॉर्ट्स मोनेटाइज भी होता है। इनफैक्ट आप लॉन्ग वीडियो को भी मोनेटाइज कर सकते हो एआई वीडियोस बना के। नाउ अब कैसे करना है और वो पर्टिकुलर प्रॉम्प्ट क्या है, जल्दी से देख लो। जो प्रॉम्प्ट्स के बारे में मैं आज बात कर रहा हूं, ये प्रॉम्प्ट्स मार्केट में कई कई हजारों में बिकते हैं। प्रॉम्प्ट बेस एक ऐसी साइट है जहां पर आप बेचते हो, तो यानी चलो अब थोड़ा सा सब्र धरो, मैं आपको जो दिखाने वाला हूं वो देखो। The next prompt which I am talking about here is this. देखो मैंने यहां पर इसको बोला है कि मुझे एक ऐसा स्क्रिप्ट लिख के दो जो कि मैं फेसलेस वीडियो में यूज करूंगा और मैं उन वीडियोस का इस्तेमाल करूंगा जो कि स्टॉक फोटोज या स्टॉक वीडियोस है। और मेरा ऑडियंस जो है वो बहुत पेशेंसलेस है भाई, उसको अगर आप एंगेजिंग वीडियो या एंगेजिंग स्क्रिप्ट नहीं देते हो ना तो वो जल्दी से स्वाइप कर देगा और स्वाइप कर देगा तो मेरा वीडियो खत्म। तो मैंने इसको इस तरीके से प्रॉम्प्ट दिया है कि अब ये जो मुझे आंसर देगा या फिर जो भी रिप्लाई देगा ना, वो एक ऐसा स्क्रिप्ट होगा जिस स्क्रिप्ट को बहुत ही संजीदगी से उसको सजाया गया और बनाया गया। देख लो जल्दी से प्रॉम्प्ट क्या है। ये वाला प्रॉम्प्ट मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे दे दिया है, तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाओ और इस प्रॉम्प्ट को भी वहां से उठा लो। देखो प्रॉम्प्ट है, thank you are a script writer for YouTube shorts. ठीक है, वही चीज जो मैंने बताई थी। Today I am planning to create a faceless short video where stock videos and photos can be used to make the complete 60 seconds short video. मैंने इसको टारगेट दे दिया 60 सेकंड्स का बनाने वाला हूं, तो मुझे एक ऐसा फेसलेस वीडियो के लिए स्क्रिप्ट बना के दो जो कि मैं स्टॉक वीडियोस और फोटोज से बना पाऊं। And then I want you to use your 5 years of video script writing experience, ताकि वो स्टैंडर्ड, वो लेवल मैंने सेट कर दिया है कि इस एक्सपीरियंस के साथ सोचना, क्योंकि इस एक्सपीरियंस वाले लोगों को ही एक अच्छी स्क्रिप्ट बनाने का नॉलेज होता है। क्यों? क्योंकि अगर 5 साल का आपका एक्सपीरियंस होगा तभी आप इस चीज को जान पाओगे कि आपको कैसे मेरे ऑडियंस को एंगेज करना है। देख रहे हो किस माइन्यूट और डिटेलिंग के साथ मैंने स्क्रिप्ट को तराशा है, और मैं आपको ये फ्री में देने जा रहा हूं जो कि हजारों में बिकता है, तो जल्दी से आप इसका फायदा उठाओ। My audiences are very patienceless, बहुत ही कम पेशेंस वाले ऑडियंस हैं, and they will swipe the video, वो स्वाइप कर देंगे if they you don't give them curiosity to watch the full video. अगर आप क्यूरोसिटी नहीं जनरेट कर पाए तो वो भैया स्वाइप कर देंगे। तो क्यूरोसिटी जनरेट करने के लिए मेरा first 5 seconds of the video will be very crucial. First 5 second crucial है, तो वही मेरे ऑडियंस को रोकना है सबसे पहले। So must give a hook where you will help them to visualize what they are going to watch in the entire video. मतलब फर्स्ट 5 सेकंड क्रूशियल है, तो आप यहां पर क्या करोगे, आप यहां पर एक हुक दोगे जिसमें मेरा ऑडियंस उस 5 सेकंड में ये समझ जाए कि वो पूरी वीडियो में क्या देखने वाला है, एंटायर वीडियो में। और इस तरीके से मेरा आज का टॉपिक है how to train a cat in India. Guys इसे कहते हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। फ्री में मिल रहा है आपको, इस्तेमाल कर लेना। अब अगर आप हैरान ना हो तो मैं आपको दिखाऊं कि इसने मुझे क्या रिजल्ट दिया है। गाइस रिजल्ट है ये, टाइटल दे दिया है आपके वीडियो का, ये यूज कर लेना। और अब देखो इसने मुझे सेकंड बाय सेकंड बताया कि इस सेकंड तक यहां से यहां तक ये करना है। सबसे पहले इसने मुझे ये भी बता दिया है स्टॉक वीडियोस जब ढूंढोगे वो कैसे ढूंढोगे, इस कीवर्ड से ढूंढोगे कि जिसमें close up your cat's eyes, eyes को अपने कैट के वहां से वो वीडियो होना चाहिए कि वो क्लोजअप दिखा रहा है, आंख दिखा रहा है। Traditional Indian music playing softly in the background, आंखों से स्टार्ट करना है, ये आपका विजुअलाइजेशन है। बट the voice over क्या रहेगा, वो ये रहेगा, ever wondered how to make your cat obey every command Indian style. Guys ये है पहला 5 second, just look at it. ये कह रहा है इस 5 सेकंड में आप खाली ये दो, then बाकी के 5 सेकंड ये रहा वॉइस ओवर, then उसके बाद के 5 सेकंड ये रहा वॉइस ओवर। मतलब पूरे शॉर्ट्स को 60 सेकंड के लिए उसने बिल्कुल माइन्यूट बाय माइन्यूट इसने बना के दे दिया है। एंड अगर आप इसे पढ़ोगे, जो कि मैं आपको ये प्रॉम्प्ट दे ही रहा हूं, तो आप खुद बना के देखना कि इसने कितना पावरफुल प्रॉम्प्ट आपको बना के दिया होगा। अब ये सेम चीज नहीं बना के देगा, वो आपके वाले वर्जन में, जो भी मेरा तो chat gpt plus है, आपका फ्री वाला अगर होगा तो उसमें कुछ अलग तरीके से बना के देगा, लेकिन इस प्रॉम्प्ट से आप फेसलेस वीडियो के लिए आराम से स्क्रिप्ट बना सकते हैं। अब खाली आपको इस स्क्रिप्ट का इस्तेमाल कहां करना है, जिस भी एआई सॉफ्टवेयर में आप इसको डालना चाहते हो, लाइक Fliki मैं पर्सनली इस्तेमाल करता हूं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, फ्री में अकाउंट बना के उसको यूज कर सकते हो। आप जाओ वहां पर अल्ट्रा रियलिस्टिक ह्यूमन वॉइस मिलते हैं, आप उसको इस्तेमाल करोगे ना आपको पता लग जाएगा। मैंने अपने लास्ट वीडियो में बता दिया था कि कितना रियल तरीके से लोग इसको यूज करके कई हजारों डॉलर छाप रहे हैं अपने लिए। तो गाइज ये था मेरा सेकंड प्रॉम्प्ट आज के लिए। आशा करता हूं कि इस प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल आप कहीं ना कहीं जरूर करके अपना करियर सेट करोगे इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में। Now the next prompt which I am talking about, जो कि आपको बहुत अच्छा पैसा कमाने में हेल्प कर सकता है, which is known as INSTAGRAM. जी हाँ, INSTAGRAM में भी आप आराम से पोस्ट वगैरह बना के अपना फॉलोअरशिप बढ़ा सकते हो और फिर स्पॉन्सर से बहुत अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। Now if I talk about जो लास्ट में हमने शॉर्ट वीडियो बनाया था, आप उसी का ही एक और वर्जन INSTAGRAM reel में भी डाल सकते हो। लेकिन what if अगर मैं कहूं कि आप रील के अलावा INSTAGRAM पे एक और जगह से अपने फॉलोअर्स बढ़ा सकते हो, and that is known as carousel post. Carousel post की कहानी यह है कि जब आप कोई कंटेंट डालते हो ना तो उस पर काफी ज्यादा एंगेजमेंट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे कि अगर मैं बताऊं, ये एक कैरोसेल पोस्ट है। अब अगर आप इस पोस्ट को देखोगे तो यहां पर बहुत सारे आपके पास पेजेस हैं एंड इन पेजेस में आपके पास क्या क्या है, एक हेडलाइन है, एक आपका बॉडी टेक्स्ट है और एक विजुअल है। और इस तरीके से एक स्टोरी बना दी गई है कि आप नंबर वाइज नंबर किस तरीके से आप यहां पर अपना chat gpt prompt का इस्तेमाल कर सकते हो, लाइक this. तो अब हमें इस टाइप के कैरोसेल पोस्ट बनाने हैं क्योंकि इसमें एंगेजमेंट आते हैं दोस्त। अब क्या करना है, सिंपल एक प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल करो और वो प्रॉम्प्ट मैं आपको अब देने वाला हूं। अपने दिल को थाम के बैठो, आपकी लाइफ इजी हो जाएगी। और ये भी प्रॉम्प्ट आपको टेलीग्राम चैनल पे जाके मिल जाएगा, तो जाना है बस आपको वहां पर इस प्रॉम्प्ट को यूज करना शुरू करना है। And the prompt I am talking about here is this. Think you are an INSTAGRAM influencer and you have 5 years of experience on INSTAGRAM content creation. My audience are cat lovers and you need to engage them by creating a carousel post where they want to learn how to train their cat in India. I want you to create a step-by-step training carousel post in 8 slides where first slide will be the poster to hook the audience. क्योंकि फर्स्ट स्लाइड हमेशा पोस्टर होता है और वही हुक करता है आपके ऑडियंस को। तो मैंने इसको इंस्ट्रक्शन दिया है कि फर्स्ट स्लाइड जो है वो मेरा हुक होगा 8 स्लाइड में से, और बाकी आप 7 स्लाइड जो है वो ट्रेनिंग दोगे। Rest of the slide will be the training steps. Now give me the post content. Post content देना है मुझे जिसके अंदर हेडलाइन होगा, बॉडी टेक्स्ट होगा और विजुअल्स होगा। तो यानी पोस्ट कंटेंट जिसके अंदर हेडलाइन होगा, बॉडी टेक्स्ट होगा और विजुअल्स होंगे, जो भी उस पर्टिकुलर कंटेंट का विजुअल होगा। Now you see that कि इसने मुझे क्या रिप्लाई किया है। सो गाइस स्लाइड 1 में एक विजुअल तक दे दिया इसने कि विजुअल क्या होगा, हेडलाइन क्या होगा और बॉडी टेक्स्ट क्या होगा। आपको सिर्फ छापना है, कॉपी पेस्ट। कैनवा में जाओ, इसको कॉपी करो, पेस्ट कर दो, that's it. Slide 2 में क्या करना है, स्लाइड 3 में क्या करना है, स्लाइड 4 में क्या करना है, एकदम डिटेल में इसने आपका कैरोसेल पोस्ट बना के दे दिया। आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना था, इसको टॉपिक देना था और प्रॉम्प्ट ये वाला इस्तेमाल करना है जो कि मैंने यहां पर आपको दे दिया है। अब आपको डेली सिर्फ 2-3 क्राउसल पोस्ट करने हैं and you will see the engagement in your Instagram profile. और जब INSTAGRAM प्रोफाइल बढ़ना शुरू हो जाए, स्पॉन्सर, एफिलिएट मार्केटिंग, तमाम चीजें हैं जिससे आप यहां पर पैसा छाप सकते हो। एंड the fourth prompt जो आपको डायरेक्टली हेल्प कर सकता है कि आप अर्न कर सकते हो, and that is by publishing e book on Amazon Kindle. आज की डेट में Amazon Kindle का बहुत जबरदस्त एक स्कोप है, अवेयरनेस है, जो कि मार्केट में हर कोई जानता है कि Amazon के Kindle में आप बुक्स वगैरह खरीद के आराम से उसको पढ़ सकते हो। लेकिन वहीं अगर मैं अपना टारगेट ऑडियंस जो है वो बच्चों को कर दूं तो ये अपॉर्चुनिटी मेरी और बढ़ जाती है, क्योंकि अगर देखा जाए तो आज की डेट में बच्चों को कुछ पेरेंट्स या फिर बोलो कि जो एफ्लुएंट पेरेंट्स होते हैं, थोड़े अमीर टाइप के होते हैं, वो फोन की जगह Kindle देना पसंद करते हैं, क्योंकि Kindle में बच्चे पढ़ सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, उसको एज अ टैब यूज कर सकते हैं, लेकिन फोन वाला एडिक्शन उसमें नहीं आता है। और Kindle में पेरेंट्स अपना अकाउंट लगा देते हैं, जिससे क्या होता है कि बच्चे कोई अपना Amazon पे जाते हैं, जो भी मनपसंद जो बुक है उसे वहीं से बाय कर लेते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो ये एक अच्छा स्कोप है, बहुत ही अंडररेटेड स्कोप है, लेकिन इसका जो फायदा है ना, कुछ लोग बेहतरीन तरीके से उठा रहे हैं। तो आज मैं आपको एक प्रॉम्प्ट दे रहा हूं, उस प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल करो, Amazon पे जाओ और इस बुक को वहां पब्लिश कर दो। बहुत आसान है बुक को पब्लिश करना। अगर आप बोलोगे, कमेंट में लिखोगे तो मैं पूरा बुक पब्लिश करने का प्रोसेस जो है वो Amazon पे दिखा दूंगा। इतना आसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन प्रॉम्प्ट क्या है वो जल्दी से देख लो। तो I am just writing the prompt here, आप देख लो। तो प्रॉम्प्ट आज का है, I want to sell an e book on Amazon Kindle. Now think you are a kids story book writer and you are doing it from past 10 years. My targeted audience are 7 to 12 years of kids who love to read stories. You need to help me creating a detailed e book of approx 3000 words with visuals and short paragraphs. Visual और शॉर्ट पैराग्राफ, क्योंकि बच्चे हैं ना, उनको विजुअल देखना ज्यादा पसंद है। And the theme you will be using jungle and talking animals. बच्चे पसंद करेंगे ना, क्योंकि बात करते हुए जानवर है, बच्चों को ज्यादा लुभाते हैं। You need to start the story with creating curiosity among the kids so that they can raise their interest in reading the whole story, right? अब मैं जैसे इसको एंटर करूंगा, सो गाइस ये प्रॉम्प्ट आपको एक स्टोरी बुक लिख के देगा बकायदा पूरी किंडल के लिए, एंड that will छप्पड़ फाड़ के अर्निंग दे सकता है अगर आपने इसको सही तरीके से तराश लिया। अब देखो इसने लिखना स्टार्ट कर दिया है, आउटलाइन से लेके सब कुछ अब ये बना के आपको दे देगा। तो जब तक ये लिख रहा है वेट करते हैं, और उसके बाद जैसे ये फिनिश करता है, let's come to the next and the last interesting prompt. Now guys see, इसने मुझे कितना जबरदस्त आउटलाइन दिया है कि introduction, mysterious whispers in the jungle, फुसफुसाना, जंगल में फुसफुस करता है कोई। तो इसमें कैरेक्टर कौन कौन है वो भी दे दिया है। लियो एक लायन कब है, बच्चा है, मतलब शेर का बच्चा।
और एक टीना टॉकेटिव टाउकन है। Then momo एक मिस्चीवियस मंकी है, मतलब थोड़ा शैतान मंकी है। क्वेस्ट इसका है discover the source of mysterious whispers, मतलब इसमें जो टारगेट है वो क्या है, बच्चों को ढूंढना है कि ये आवाज़ें आ कहाँ से रही है। चैलेंजेस क्या क्या रहेंगे, नेविगेटिंग the jungle, जंगल घूमेंगे पूरे सब कुछ ये कैरेक्टर जो है, और मीटिंग the talking animals, ये सब होगा। क्लाइमेक्स में क्या होगा, discovering an ancient tree that tell stories, मतलब ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी, एक एंशिएंट ट्री था जो कि स्टोरी सुनाया करता था, वहीं से ये विस्पर की आवाज़ आ रही थी। और कंक्लूजन में importance of stories and passing them on. तो इस तरीके से इसने स्टोरी दे दिया है। विजुअल में क्या रखना है, मतलब एक विजुअल बनाना है और उसमें मुझे ये स्टोरी लिखते हुए चलना है। This is the story. Now story is in the heart of the vibrant jungle land, animals would often hear soft mysterious whispers. These whispers were not scary, मतलब डरावना नहीं था, but filled with tales of ancient times. तो इस तरीके से इसने बहुत ही बेहतरीन सा इसने मुझे एक स्टोरी लिख के दिया। हालांकि ये स्टोरी कंप्लीट नहीं है क्योंकि 3000 वर्ड्स मैंने बोला था, अब मैं इसको कंटिन्यू कर करके 3000 वर्ड्स लिखवा सकता हूं। इस तरीके से आप स्टोरी बुक को बना के इसका पीडीएफ बनाओ और उसको जाके अमेजॉन ई बुक सेक्शन में इसको बेचना शुरू कर दो अपने प्राइसिंग में, चाहे वो 100 रुपये हो या 200 रुपये हो, जितने रुपये में आपको रखना है, क्योंकि ये कंप्लीटली आपके लिए तो फ्री है, कोई प्रोडक्शन तो है नहीं इसमें, कोई ओवरहेड कॉस्ट भी नहीं है, तो आप जितना मर्जी इसका प्राइस जो है वो रख सकते हो, बच्चे खाली खरीदेंगे और आप उसका मनी जो है अकाउंट में रिसीव करते रहोगे। And the fifth prompt is prompt for prompt. Yes, जैसे कि ये नाम सुन के लग रहा है ना कि प्रॉम्प्ट फॉर प्रॉम्प्ट, कहीं कोई ये गिमिक तो नहीं है? बिल्कुल भी नहीं गाइस। आज मैं आपको एक ऐसा तरीका सिखाऊंगा जिसके अंदर आप प्रॉम्प्ट देके प्रॉम्प्ट कैसे बनाना है वो सीख सकते हो। और आपको पता है ऐसा क्यों सीखने वाले हो आप? क्योंकि इसके दो सबसे बड़े फायदे हैं। एक तो आप अपने लिए दुनिया का कोई भी प्रॉम्प्ट बनवा सकते हो, और दूसरा, अगर आपने प्रॉम्प्ट में महारत हासिल कर ली तो आप प्रॉम्प्ट बेच बेच के अमीर हो सकते हो। इसके ऊपर पूरा वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, लेकिन मैं फिर भी दिखा देता हूं कि आप प्रॉम्प्ट कैसे बेच सकते हो। And go to promptbase.com। Prompt base पे गाइस प्रॉम्प्ट्स बिकते हैं और कई कई डॉलर्स में बिकते हैं। अगर मैं आपको यहां पर दिखाऊं, ये एक प्रॉम्प्ट है जीपीटी का, ultimate blog post and articles writer. ये एक प्रॉम्प्ट है जो कि यहां पर बिक रहा है $3.99 में। गेट प्रॉम्प्ट पे क्लिक करोगे, जैसे आप पे कर दोगे $4, आपका ये प्रॉम्प्ट आपके पास आ जाएगा और इस प्रॉम्प्ट से जो आउटपुट निकलेगा वो ये आउटपुट है। Just look at it. तो यानी आप अगर सीख गए कि प्रॉम्प्ट बनाया कैसे जाता है, बस प्रॉम्प्ट बेस पे आओ और उसको सेल करना स्टार्ट कर दो। गाइस है ना कमाल का? मैंने आपसे कहा था ना कि फिफ्थ प्रॉम्प्ट जो है वो एक नेक्स्ट लेवल होगा, सबसे नायाब होगा, सबसे कामयाब होगा और सबसे आसान होगा। So let's do it. So guys now come to ChatGPT और तीन चीजों का ध्यान रखो। तीन चीज में सबसे पहले what to act, मतलब आज chat gpt क्या बनेगा, then उसको आज क्या करना है और उसको आज क्या नहीं करना है। तो ये तीन चीज आप दे दो, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली में ये काम कैसे करेगा।
अब सबसे पहले what to act, तो मैं यहां पर क्या करूंगा पता है, इसको डिलीट करूंगा और मैं लिखूंगा एग्जाम्पल के तौर पे think you are a professional cat trainer. What to do में you need to create a complete article on cat training. For example मैं आर्टिकल लिखवाने वाला हूं। What not to do, you will not, for example not to do कुछ भी हो सकता है और बहुत सारे भी हो सकता है। जैसे मेरा not to do आज का ही है, you will not use the same common training methods. मैंने उसको बोला है कि कोई कॉमन ट्रेनिंग मेथड है जो कि हर कोई बताता है, वो मत करना, ट्राई समथिंग यूनिक। अब मैंने ये बता दिया है, तो ये बहुत सारे भी हो सकते हैं, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ एक ही डोंट हो सकता है। देखो डू तो एक ही हो सकता है कि मुझे कैट के ऊपर आर्टिकल बनाना है तो आर्टिकल बना के दो, that is a do only thing हो सकता है। बट not तो कुछ भी हो सकता है ना, क्या आप नहीं चाहते वो तो आपको डिसाइड करना है और आपकी क्रिएटिविटी पर डिपेंड करेगा कि ऐसी कौन सी चीज है जो वो ना करे, क्योंकि वो सबके लिए सेम चीज करेगा। अगर कैट ट्रेनिंग आप भी मांगोगे, मैं भी मांगूंगा, तो कैट ट्रेनिंग सबको वो सेम कैट ट्रेनिंग देगा। बट मैंने आज इसको स्पेसिफाई कर दिया है कि कॉमन मेथड का इस्तेमाल मत करना, जो कॉमन ट्रेनिंग मेथड्स होते हैं कुछ अलग दो। अब यहां पर क्या हुआ है, ये तो रहे प्रॉम्प्ट्स आर्टिकल बनाने के, बट हमारा आपका प्रॉम्प्ट क्या है? हमारा आपका प्रॉम्प्ट ये है, प्रॉम्प्ट फॉर प्रॉम्प्ट। भैया इससे मैं प्रॉम्प्ट कैसे बनाऊं? ये कोई प्रॉम्प्ट थोड़ी ना हुआ, ये तो प्योर खाली इंस्ट्रक्शन हुआ कि मुझे ये ये करना है और ये ये चाहिए। बट इससे उतना एफिशिएंट आपका प्रॉम्प्ट नहीं निकल के आएगा, मतलब जो रिजल्ट है वो निकल के नहीं आएगा। Now what to do, अब आपको यहां पर लिखना है I am new to ChatGPT, first time हो रहा है पूरे यूट्यूब में, ध्यान से सुनना। I want you to write a detailed prompt for me on the above instruction. Instructions को कोलन्स के अंदर रख दो and then enter and your job is done. Guys पूरे YouTube में आपने फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ देखा है तो मैं लाइक का हकदार हूं। मैंने अपना सीक्रेट खोल दिया है, मैं लाइक का हकदार हूं, मैं शेयर का हकदार हूं, मैं आपके प्यार का हकदार हूं। सब्सक्राइब करना जरूर, ताकि इस तरीके के कंटेंट मैं आप लोगों के लिए कंटिन्यूस जिंदगी भर ला पाऊं। And this is what the prompt, ये होता है प्रॉम्प्ट जो आप लिख रहे थे 2-3 लाइन में, एक लाइन में, वो प्रॉम्प्ट नहीं होता है। Now this is the prompt. अब इसको आप बेचोगे यहां पर आके। यस, ये प्रॉम्प्ट है। प्रॉम्प्ट पढ़ के देखो। Imagine you are a renowned professional cat trainer known for your innovative and unique approaches to feline behavior and training. You have been asked to write an article for a leading pet magazine and editors are looking for something fresh and different. They have seen all the common cat training methods and are hungry <laughs> for something new.
मैं फैसिनेटेड होता जा रहा हूं गाइस, मैं फैसिनेटेड होता जा रहा हूं। ये तो मेरे पूरे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का सिर्फ मात्र 1% हिस्सा है गाइस। मुझे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में इतनी ज्यादा अपने मुंह मियां मिट्ठू नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं सीख सीख के जब से chat gpt आया मैंने इसका प्लस ले लिया, सब कुछ कर लिया, प्लगइन्स वगैरह मैं यूज कर रहा हूं, मतलब मैं इसके कोर तक घुस गया हूं। मुझे chat gpt का हर वो चीज आता है इस टाइम पे। अब हर वो चीज़ का मुझे ये नहीं पता कि बाकी इंडस्ट्री का, मुझे अपनी डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री का हर वो चीज़ आता है जो कि chat gpt में इस टाइम पे शायद एग्जिस्ट करता है। तो गाइस chat gpt की प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, अब आपको इस प्रॉम्प्ट को जिसको भी दोगे ना, जिसको भी, for example let's copy it, copy कर दिया, नए प्रॉम्प्ट पे चलते हैं, एंटर मारते हैं, अब देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है कैट ट्रेनिंग के इस आर्टिकल पे। ना आप हक्का बक्का रह जाओ तो मुझे बताना गाइस। Now इसने अब आपको लिख के देना शुरू किया है वो रियल आर्टिकल, वो जो कि अभी तक कोई नहीं लिखवा पाया था पूरे chat gpt में कैट ट्रेनिंग के ऊपर। And this is what the article is about. So guys अब मैं आपको बोलना चाहूंगा कि chat gpt जितनी जल्दी हो सके सीख जाओ, सीख जाओ, सीख जाओ। और अगर आपको सच में सीखना है तो जल्दी से मेरा लाइव सेशन ज्वाइन करो, लाइव सेशन यस, जो कि मैं इस संडे को लेने जा रहा हूं, जिसके अंदर मैं आपको खुद पर्सनल अपने 3 घंटे दूंगा और उस 3 घंटे के अंदर मैं आपको ऐसी चीजें सिखाऊंगा जो शायद आपने पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं देखा होगा chat gpt के बारे में। और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फ्री बिल्कुल नहीं रखूंगा, इसलिए नहीं रखूंगा क्योंकि जिसको गरज होगी या फिर जिसको पड़ी है, जो डेडिकेटेड है, जो सीरियस है, सिर्फ वो आए। मुझे सिर्फ मुंह उठा के आने वाले लोग नहीं चाहिए कि देखते हैं क्या है। नहीं नहीं नहीं, करियर बनाना है तो आओ, तभी मेरे उस एजुकेशन मतलब मेरे उस विद्या का मान होगा, वरना नहीं होगा। सिर्फ मुंह उठा के आओगे, जब मर्जी सेशन में एंटर करोगे, जब मर्जी सेशन से बाहर चले जाओगे। I don't want that. वो मेरे लिए एक बेइज्जती सी फील होगी और मैं नहीं चाहता कि मेरे विद्या का इस टाइप से बेइज्जती हो। सो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है। हाँ, अगर आपको सीखना है, अगर आपको सच में पड़ी है, मैं गारंटी देता हूं कि आपको उस लेवल तक का सिखा दूंगा जो आपने कभी प्लान भी नहीं किया या फिर कभी आपने सोचा नहीं है कि ऐसा हो सकता है। So guys this is what the industry is. ChatGPT AI का सबसे बड़ा अस्त्र है। इसको अगर आपने सीख लिया तो that's it, आपको बाकी और किसी चीज की सीखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी में सारे टूल समा गए हैं इस दुनिया के, ये आप समझ लो। chat gpt से ना ही सिर्फ आप अपने प्रॉम्प्ट को सेल करके अपना घर चला सकते हो, जो कि मैंने आपको सिखा दिया है। मैं उस दिन ये भी सिखाऊंगा कि इसके अंदर सेल कैसे किया जाएगा और आपको किस लेवल पे सेल करना है। और सेकेंडली मैं ये सिखाऊंगा कि आप इससे मार्केटिंग के हर एक छोटे से छोटे और बड़े से बड़े स्ट्रेटजीज को यूज करके ना अपना पूरा मार्केटिंग ईजी कर सकते हो। चाहे आप जॉब में कर रहे हो, अपने बॉस के लिए करना चाहते हो, बॉस के लिए करो। जॉब्स ऐसी अवेलेबल है ना chat gpt के लिए कि जिसको chat gpt का नेक्स्ट लेवल पता है उसके लिए जॉब तो मैं खुद दे रहा हूं।
दुनिया भी दे रही है। भैया chat gpt सीख के आओ, उसके नेक्स्ट लेवल तक सीख के आओ तो आपको जॉब तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन आप जब इसे अपने बिजनेस के लिए यूज करोगे, अपने खुद के ब्लॉगिंग, यूट्यूब या फिर बाकी जितने एटसी वेटसी के लिए यूज करोगे ना, वो तो अलग ही चीज है, वो तो मैं समझा ही नहीं सकता आपको। तो इसलिए guys let's do one thing, फटाफट से पहले आपने आज जो सीखा है उसके लिए लाइक सब्सक्राइब कर लो। बाकी अगर इंपॉर्टेंस आपको फील हो रही है कि आपको chat gpt सीखना चाहिए तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन करना। संडे को मैं आपको लाइव सेशन दूंगा और लाइव सेशन के अंदर बहुत कमाल कमाल की चीज आपको सीखने को मिलेगी। तो गाइस आज के सेशन के लिए यहीं तक, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए यूं ही मुस्कुराते रहिए और दिमाग ठनकाते रहिए।